हेलो दोस्तों, this is Karishma chauhan और welcome back to my channel. तो थंबनेल देखकर आपको पता चल ही गया होगा कि आज की स्पेशल रेसिपी होने क्या वाली है। आज हम बनाएंगे बिना कड़वाहट वाले इतने ज़्यादा अमेजिंग डिलीशियस भरवा करेले, जो कि बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे। जब आप इस तरह से करेले बनाएंगे, इनका कड़वापन ख़त्म करने वाले हैं। तो सबसे पहले जो करेले हैं उसको अच्छे से धोना है, क्योंकि करेले की जो ऊपर की स्किन है वो समतल नहीं होती, ऊपर नीचे होती है, इसलिए अच्छे से धोकर अच्छे से पोंछना है। और उसके बाद ऊपर की जो स्किन है करेले की वो हल्की हल्की रिमूव कर देनी है, जिससे काफ़ी करेले का जो कड़वापन है वो ख़त्म हो जाएगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो चढ़ाया था करेले की सब्जी का, तो वो भी आप देख सकते हैं। मैं नीचे लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वो भी बहुत अच्छी बनेगी। अगर आपको इस तरह से नहीं बनानी तो उस तरह से करेले की सब्ज़ी बनाएं, और वो भी बिना कड़वाहट के, जो बच्चे भी खा लेंगे। तो सबसे पहले ऊपर की स्किन को निकालने के बाद ना किनारों को हमें हल्का हल्का सा कट करना है। तो बस एक करेला हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। इस तरह से सारे करेले हम तैयार कर लेते हैं। जो करेले के ऊपर की स्किन का छिलका है वो हमें यहाँ पे फेंकना नहीं है। वो जो ऊपर के छिलका है वो गुणों की खान है। हम यहाँ पे करेले का कड़वाहट कम कर रहे हैं, इसलिए मैंने स्किन निकाली है। अदरवाइज़ आप स्किन के साथ भी भरवा करेले बना सकते हैं। इसको अच्छे से धोकर ना इसके प्याज के साथ आप सब्जी बना सकते हैं। प्याज डालकर तड़का लगाकर प्याज डालें, हल्का सा चलाएं और उसके बाद ये करेले के छिलके डाल के हल्का सा पानी का छींटा दें और बस मसाले डालकर हमारी करेले के छिलके की सब्जी बनकर तैयार है। वो भी बहुत हेल्दी होती है। तो ऊपर और नीचे की तरफ ना थोड़ा थोड़ा पार्ट छोड़ते हुए हमें यहाँ पे कट लगाना है, ताकि ये हम जब करेले के अंदर स्टफिंग ऐड करें ना तो करेला हमारा फटे ना। इस तरह से आपको कट लगाना है। अगर आपके करेले के बीज कच्चे हैं तो आप नहीं निकालें। अगर आपको पके हुए बीज हैं करेले के तो जब हम करेले को तेल में तलेंगे उसके बाद करेले हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, उसके बाद आप निकाल सकते हैं। बाकी मेरे घर में करेले के बीज रखते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे नहीं निकालूंगी। उसके बाद कढ़ाई में हम डालेंगे उतना तेल जितने तेल में हमारे करेले अच्छे से तल लें, तले जा सके। तो अब ना कढ़ाई में मैंने तेल डाला, तेल गर्म हो गया। उसके बाद बारी बारी से हम हमारे सारे के सारे जो करेले हैं वो ऐड कर देते हैं। जो करेले करेला जो है वो गुणों की खान है, वो एंटीवायरल होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है और करेले में विटामिन ए, बी, सी की मात्रा पाई जाती है। मतलब बहुत सारे ऐसे गुण हैं जो हमें पता भी नहीं है लेकिन करेले में होते हैं। तो धीमे धीमे आंच पर एक तरफ पकाने के बाद ना करेले को पलट देना है और मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के करीब दूसरी तरफ भी पकाना, जब तक कि दूसरी तरफ भी इस तरह का सेम कलर ना आ जाए। तो बस पाँच मिनट के बाद मैंने यहाँ पे ढक्कन हटाया और मैं आपको एक करेला पलट कर दिखाती हूँ। दूसरी तरफ भी सेम कलर आ गया है। तो बस यहाँ पे हमारे जो करेले हैं हमको इतना ही तलना है, इससे ज़्यादा हमें नहीं तलना है। तो अब ना हम हमारे तले हुए करेलों को बाहर निकाल लेते हैं और जो भी कढ़ाई में एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकाल देना है और इतना ही तेल रखना है जितने तेल में हम अच्छा सा तड़का लगा सकें। तो आप चाहें तो टिश्यू पेपर पर भी करेला रखें, जिससे कि एक्स्ट्रा जितना भी ऑयल है वो हट जाएगा अपने आप ही। तो अब ना हमने तड़के के लिए तेल गरम कर लिया, उसमें हम जीरा डालेंगे और दरदरा कुटा हुआ साबुत धनिया, उसके बाद आधे चम्मच के करीब सौंफ और कुटी हुई लहसुन लहसुन और उसके बाद ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक का पाउडर और अदरक का पेस्ट और हरी मिर्च। इसको चलाने के बाद ना एकदम बारीक बारीक कटे हुए मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। आप जितना भरवा करेले की सब्ज़ी बनाएँ उस हिसाब से प्याज ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से चलाने के बाद ना हमें यहाँ पे बेसिक मसाले ऐड करना है, जैसे मिर्ची, नमक, हल्दी पाउडर और ऐड करना है धनिया पाउडर। मसाले आप अपने घर के अनुसार ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से धनिया पाउडर ऐड करने के बाद एक चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे दरदरी कुटी हुई सौंफ का पाउडर ऐड किया है। वो आप ज़रूर से ऐड करें, सौंफ के पाउडर से जो टेस्ट है वो दस गुना बढ़ जाता है। तो अब ना हम यहाँ पे ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला और आधे चम्मच के करीब आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर ना हो तो आप अनारदाना का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छे से इसको भी चला लेना है और अब ना इसे कम से कम पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर पकने देना है जब तक ये तेल रिलीज़ ना हो जाए। हमारे यहाँ पे तेल रिलीज़ हो गया है, उसके बाद एक बार और अच्छे से चलाया और बस इसे बंद कर देना है। तो अब इस मसाले को हल्का सा ठंडा होने देना है तब तक कि जब तक हम हाथ से इसको टच कर पाएँ। तो अब देखा हम यहाँ पे करेले हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो इस स्टेज पे आप करेले के जो बीज हैं अंदर के वो निकाल सकते हैं अगर आपको निकालने हो तो। पर हम मेरे घर में बीज रखते हैं इसलिए मैं यहाँ पे नहीं निकाल रही हूँ। आप चाहे तो ऊपर की स्किन भी रख सकते हैं, अंदर के बीज भी रख सकते हैं, नहीं तो आप मेरी तरह स्किन निकाल सकते हैं और आपको अगर पसंद ना हो तो अंदर के बीज भी निकाल सकते हैं। तो अब ना फटाफट फटाफट से ये जो स्टफिंग है वो हम हमारे करेलों के अंदर भर देते हैं। तो अब ना इस स्टेज पे ना मेरे सारे घर वाले वेट कर रहे थे कि कब इसकी ये जो रेसिपी का वीडियो है, शूट है वो ख़त्म हो और हम इसके करेले टेस्ट करें, क्योंकि जब मैं मसाला बना रही थी तो इतनी अच्छी सी खुशबू आ रही थी। और लिटरली जब आप इस तरह से भरवा करेले बनाएंगे बिना कड़वाहट वाले गुणों की खान से भरे हुए करेले, जिसमें गुण भी बहुत है, प्रोटीन भी बहुत है और बहुत अच्छे अच्छे इसमें विटामिन ए बी सी है और उसके अलावा भी बहुत कुछ है। और तो इसलिए ना मैं यहाँ पे जब आप ये बनाएंगे तो मुझे ज़रूर से बताएं कि आपके भरवा करेले कैसे बने। तो अब ना थोड़ा सा करेला को टेस्ट करना तो बनता ही है ताकि मैं आपको बता सकूं कि करेला जो है हमारा कैसा बना। तो बस अब हम हमारा करेला टेस्ट करते हैं, बहुत अच्छा बना है, ज़रूर से बनाएं।